हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर आपका बहुत बुरा रिस्पांस है ऑनलाइन क्लासेस व्यू व्यूज़ में। मतलब आप लोग बच्चे जो हैं वो एफर्ट ही नहीं कर रहे, उसको देखने की भी ज़हमत नहीं कर रहे। खैर, अल्लाह आपको हदायत दे। तो बहरहाल हमारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट आपके पास है। ऑक्सीडेशन स्टेट में हमारे पास क्या आएगा? What is oxidation state? तो डेफिनेशन आपको देने लगा है। वो कहता है कि oxidation state of an atom in a compound जो है वो डिफाइन होती है चार्ज, ऐसा कोई भी चार्ज, चार्ज मतलब पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज, ठीक है, ऐसा कोई भी चार्ज जो कि वो उसका वहाँ पे वो which it would carry in the compound, जो कि कंपाउंड में मौजूद होता है उसका, ठीक है, वो आपके पास क्या कहलाता है? ऑक्सीडेशन नंबर। इसको मैं ज़रा मज़ीद डिफाइन करती हूँ। अब आपको पता है कंपाउंड दो तरह के होते हैं, एक आयनिक होता है और एक आपका कोवलेंट कंपाउंड होता है, ठीक है। आयनिक में हमारे पास क्या होते हैं यूजली, वो कहता है आयनिक कंपाउंड होते हैं, आयंस बनते हैं, मतलब पॉजिटिव या नेगेटिव आयन, इलेक्ट्रॉन या तो खारिज होंगे या इलेक्ट्रॉन उसमें एंटर होंगे, ठीक हो गया। That is your ionic compound. It is usually the number of electrons gained और लॉस्ट बाय the atom, ठीक हो गया। इसके अलावा हमारे पास सोडियम क्लोराइड जैसे है हमारे पास, as in the case of sodium chloride, जैसे कि वो कह रहा है कि सोडियम और क्लोरीन, अब आपका एन ए सी एल जो है उसमें पॉजिटिव वन एन ए की ऑक्सीडेशन स्टेट होती है और नेगेटिव वन आपके पास क्लोरीन की ऑक्सीडेशन, क्योंकि क्लोरीन से एक इलेक्ट्रॉन खारिज हुआ हुआ है और वही आपके पास वो सॉरी क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन एंटर कराया हुआ है अपने अंदर, ऐड किया हुआ है, ठीक है, गेन किया हुआ है, और सोडियम ने इलेक्ट्रॉन रिमूव या लॉस्ट करा हुआ है, ठीक हो गया। इस तरह आपके पास कोवलेंट कंपाउंड में क्या होता है? कोवलेंट कंपाउंड में हमारे पास आता है कि इनके इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ <clears throat> क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ में क्या फ़र्क है। जैसे कि S N C L four है आपके पास, वो कहता है वो कोवलेंट कंपाउंड है आपके पास, ठीक है, क्यों है, तो उसमें क्या हिसाब है, उसमें आपके पास वो कहता है चार क्लोरीन अटैच हुई हुई है एस एन के साथ, चार बॉन्ड बने हुए ना क्लोरीन के, इसका मतलब ये हुआ एस एन का पॉजिटिव चार है, ठीक है, और चार क्लोरीन है, एक एक करके जुड़ी हुई है आपस में अलग अलग होके, तो हर क्लोरीन का जो चार्ज है नेगेटिव वन है। <clears throat> तो होगा क्या कि पॉजिटिव वन एस एन का और नेगेटिव वन चार क्लोरीन का, नेगेटिव फोर, तो पॉजिटिव फोर और नेगेटिव फोर आपस में क्रॉस करके एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल आपको S N C L four मिल गया। क्लियर होगी बात। और याद रखिए हमेशा जो ऐसे कंपाउंड जो कि ओवरऑल जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो हमेशा ज़ीरो होती है। ओवरऑल ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब देखिए एन ए सी एल है, उसमें एन ए पॉजिटिव वन है, C L negative one, positive one, negative one एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, मतलब काट देंगे, और ओवरऑल जो एन ए सी एल पे स्टेट लिखी जाएगी वो न्यूट्रल होगी, ज़ीरो, मतलब ना ही पॉजिटिव चार्ज लिखा जाएगा एन ए पे, N A C L overall पे, और ना ही उस पर नेगेटिव वन लिखा जाएगा, ठीक हो गया।
अच्छा जी, उसके बाद वो कहता है कि <clears throat> oxidation state जो है हमारे पास आमतौर पर ग्रुप नंबर को भी बताती है। ग्रुप नंबर मतलब कि आपका किस तरह का, कौन से ग्रुप में आपके एलिमेंट्स मौजूद हैं। कहता है elements of group one A to four A, one A to four A जो है आपके पास उनके ऑक्सीडेशन स्टेट सेम होती है। वन ए की वन होगी, टू ए की टू होगी, थ्री ए की थ्री होगी, फोर ए की फोर होगी। डिपेंड करता है पॉजिटिव होगी नेगेटिव होगी, डिपेंड किस तरह करेगा, हमने चेक कर लेना है कि वन से फोर ए तक वो इलेक्ट्रॉन रिमूव कर रहे हैं तो पॉजिटिव में स्टेट होगी उनकी, और अगर वो एंटर कर रहे हैं या गेन कर रहे हैं तो नेगेटिव में स्टेट होगी। क्लियर? कहता है just as the B aluminium and gallium, B boron aluminium, G A gallium, हमारे पास वो थ्री ए से करते हैं तो उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव थ्री होती है। ठीक हो गया, क्लियर होगी बात। और ये ऑक्सीडेशन स्टेट भी कैसे पता लगती है उनके ग्रुप नंबर से कि जी वो उनमें, अब ये क्योंकि उनके आउटर मोस्ट शेल में थ्री थ्री ए है ना, इसका मतलब वो तीन इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट शेल में, तो वो तीन इलेक्ट्रॉन ही वो वैलेंस शेल से निकाल सकते हैं, तो थ्री ए पॉजिटिव आ गया उसका। ठीक है, फोर ए की, फाइव ए की बात कर लेते हैं। कहते हैं फाइव ए की जो वैलेंसीज होती हैं वो हमारे पास दो तरह की होती हैं। फाइव ए है, फाइव ए का मतलब यह हुआ आखिरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, पाँच, सही है। आखिरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, पाँच मौजूद हैं, ठीक है। तो पाँच मौजूद हैं तो मतलब ये है कि अब या तो ये पाँचों रिमूव कर सकता है या ये उनमें से तीन को एंटर कर सकता है या सिर्फ तीन निकाल सकता है, ठीक है। तो इस तरह उनकी दो बैलेंसेज हो जाती हैं फाइव ए की, क्योंकि उनमें आपके पास दो तरह की इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, मतलब वैलेंसीज बन सकती हैं। पॉजिटिव थ्री मतलब वो तीन इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं, या पॉजिटिव फाइव या वो पाँच के पाँच ही इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं। ये डिपेंड करता है वो बॉन्डिंग कितनी कर रहे हैं, तीन बॉन्ड्स बना रहे हैं, पाँच, ज़्यादातर ये तीन बॉन्ड बनाते हैं, पाँच अक्सर और बेशतर कम ही बनाते हैं। सिक्स ए की बात कर लेते हैं। सिक्स ए में क्या है, छः इलेक्ट्रॉन्स हैं तो छः के छः ये पॉजिटिव फॉर्म में निकाल देंगे, या अगर छः नहीं निकाल रहे किसी ऐसे फॉर्म में तो ये क्या करते हैं, अपना आखिरी शेल आठ इलेक्ट्रॉन उसमें पूरे करने के लिए ऑक्टेट रूल को फॉलो करते हुए आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करने के लिए वो क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन को एंटर कर लेंगे, गेन कर लेंगे। तो नेगेटिव टू भी ले सक कर हो सकता है इनका स्टेट, और छः इलेक्ट्रॉन निकालने की सूरत में इनकी पॉजिटिव सिक्स भी हो सकती है। जैसे H two S O four में हमारे पास सल्फर जो है उसकी पॉजिटिव सिक्स है, और जब एच टू एस में हमारे पास सल्फर की नेगेटिव टू है। डिफरेंट हो गया ना, है दोनों में सल्फर ही। क्लियर, ठीक हो गया। सेवन ए में हमारे पास क्या है कि सेवन ए का मतलब ये हुआ आखिरी शेल में सात इलेक्ट्रॉन है। बहुत मुश्किल होता है आखिरी शेल से सात इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना, तो वो क्या करते हैं हमारे पास वो एक इलेक्ट्रॉन को एंटर कर लेते हैं, गेन कर लेते हैं, तो नेगेटिव वन उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट। पॉजिटिव सेवन होती है लेकिन बहुत मुश्किल होती है हमारे पास, ठीक है, तो नेगेटिव वन ज़्यादातर देखी गई है।
एट ए वाले जो हैं वो हमारे पास ज़ीरो ग्रुप एलिमेंट कहलाते हैं। ज़ीरो ग्रुप एलिमेंट इसलिए कहते हैं क्योंकि ना हो उनके आखिरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हैं, इसलिए वो एट ए ग्रुप कहला रहा है, ठीक है। और उनको ना ही इलेक्ट्रॉन देने की ज़रूरत है, ना ही उनको इलेक्ट्रॉन लेने की ज़रूरत है, वो इसलिए आराम से सुकून से बैठे रहते हैं अपनी जगह में, ठीक हो गया। There is no vacancy in their outermost shell. That is why they are called zero oxidation state, uh, zero group element, because they show zero oxidation state. Clear? अब जो इम्पोर्टेंट एक क्वेश्चन आपका बनता है वो ये बनता है कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स में जो है वो हमारे पास एक से ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट्स शो होती हैं, ठीक है। वजह क्या है? आपने उसका आंसर ये लिखना है। वो कहते हैं transition element show variable oxidation state. Variable, vary करना, variable, V A R I A B L E, variable oxidation state. Why? आपको आंसर ये आखिरी दो लाइनों में मिलेगा। वो कहता है due to great number of valence electron available in part, partly filled, part, uh, partly filled d orbitals, these electrons show more than one oxidation state in their compound. ठीक हो गया। क्यों दिखाते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट? क्योंकि उनके जो डी ऑर्बिटल्स होते हैं वो आधे फिल होते हैं, तो बड़े आराम से वो इलेक्ट्रॉन्स या तो कभी एस ऑर्बिटल से भी निकाल रहे होते हैं अपने, क्योंकि एस भी तो मौजूद है ना उसमें, डी भी मौजूद है, पी भी मौजूद है, सब शेल्स की बात हो रही है, तो डी सब शेल में से भी निकाल लेते हैं इलेक्ट्रॉन वो अक्सर, और वो एस में से भी अक्सर अपने इलेक्ट्रॉन्स को खारिज कर रहे होते हैं। तो हमारे पास ये हमारी, और ये खारिज ही करते हैं क्योंकि ट्रांजिशन एलिमेंट्स हमारे पास मेटल्स होती हैं, मेटल्स की यही एबिलिटी होती है कि वो रिमूव करेंगे इलेक्ट्रॉन्स को, ऐड नहीं करवाती हैं अपने अंदर, ठीक हो गया। तो एक से ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट इनकी आराम से शो हो सकती है, ठीक है। अगला जो हमारा इसमें एक छोटा सा और टॉपिक है वो है hydration energy. What is hydration energy? वो कहता है हाइड्रेशन वर्ड है इंग्लिश में, तो हमारे पास इसमें से वाटर का मतलब बनना चाहिए आपका, ठीक है, वाटर का मतलब है यहाँ पे। हाइड्रेशन एनर्जी आपके पास हीट है, जज्ब हो रही या खारिज हो रही, अब्जॉर्ब या evolve. When one mole of gaseous ion dissolve in water, जब एक कोई भी गैशियस आयन को आप एक मोल को आप पानी में हल करेंगे, इतना हल करेंगे कि आपको वो बहुत dilute, infinitely dilute, infinitely dilute का मतलब होता है बहुत ज़्यादा पतला, डाइल्यूट किस्म का सोल्यूशन दे, ठीक है। एग्जाम्पल आपके पास है हाइड्रोजन पॉजिटिव, ये आयन है आपका, प्लस गैशियस आयन है, उसको वाटर में डिजोल्व किया आपने, H three O positive create हुआ और इसमें से negative ten seventy five kilo joule per mole, इतनी एनर्जी इसमें से खारिज हुई है, इवॉल्व हुई है, ठीक है। ये आपके पास क्या कहलाती है, हाइड्रेशन एनर्जी, ठीक हो गया, सही है। अच्छा, अब हमारे पास हाइड्रेशन एनर्जी किस पे डिपेंड करती है वो देख लेते हैं। वो कहते हैं size रेशो पे डिपेंड करती है, ठीक है। और ये मैंने एक आपको पॉइंट यहाँ पे लिख के दिया हुआ है, वो कहता है हाइड्रेशन एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आपके पास चार्ज ओवर साइज़ के। चार्ज ओवर साइज़ का मतलब है कि कितना आइटम का साइज़ है और उस पर क्या वैलेंसी है, पॉजिटिव पॉजिटिव वैलेंसी उसकी कितनी है, ठीक है, या नेगेटिव वैलेंसी उसकी कितनी है। पॉजिटिव वन है, नेगेटिव वन है, पॉजिटिव थ्री है, नेगेटिव थ्री है, पॉजिटिव टू है, नेगेटिव टू है, क्या वैलेंसी चार्ज है उसका, ठीक हो गया, क्लियर होगी बात, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास। अच्छा, अब वो कहता है कि आपको यहाँ पे एक नज़र आ रही होगी, ये सारा एक टेबल नज़र आ रहा है, ठीक है। इसमें चेक करें आप ज़रा, तो हमारे पास जैसे जैसे पॉजिटिव आपके पास चार्ज बढ़ते जाते हैं, पॉजिटिव थ्री जहाँ पे है उसकी सबसे ज़्यादा वैलेंसी है, उसके सबसे ज़्यादा हाइड्रेशन एनर्जी आई है फोर्टी सिक्स थर्टीन, और जैसे जैसे नेगेटिव चार्ज आता रहता है वो सबसे कम होती रहती है थ्री ज़ीरो सेवन, ठीक हो गया। तो that means का मतलब ये हुआ कि फॉर एग्जांपल वन ए के हमारे पास charge to size ratio decrease होती है उसकी, मतलब चार्ज बढ़ रहा होता है और साइज़ सॉरी साइज़ बढ़ रहा होता है, चार्ज कम हो रहा होता है, तो नीचे वाला बटा जो साइज़ है वो उसकी वैल्यू बड़ी आ रही होती है और चार्ज ऊपर की कम आ रही होती है। ओवरऑल हमारे पास जो रेशो है इसकी, या जो ये जो डिवाइड होके आंसर आ रहा होता है ये कम होता रहता है टॉप टू बॉटम, तो हाइड्रेशन एनर्जी भी आपकी कम होती रहेगी, ठीक है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोला है ना मैंने, hydration energy directly proportional charge to size, ठीक है। और जैसे जैसे लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो हमारे पास हाइड्रेशन एनर्जी इंक्रीज़ होती जाएगी, ठीक है, क्योंकि चार्ज टू साइज रेशो भी उनकी इंक्रीज़ हो रही है। क्लियर होगी बात, ठीक है। तो होप सो आपको कोई मसला हो नहीं होगा, अगर कोई प्रॉब्लम है तो अभी भी डिस्कस करें। आपको ये क्वेश्चन भी है एक आंसर, ये शॉर्ट क्वेश्चन, तो जब एक्सरसाइज पे चलेंगे फिर वहाँ पे मैं बताऊँगी आपको, ठीक।